अकोला 24 नियूज में आपका हर्जिक स्वागत है उत्तरपरदेश के हातरस में 19 वर्षी दलीत क्यूती को खेत में ले जाकर बलतकार करने वाले अरोपियों को जल्द ही फासी की सज़ा दी जाए सत्य शुदक समिती की मांग बता दे की 14 नॉमबर को उत्तरपरदेश के हातरस गाउं में 19 साल की नाबालिक लड़की को खेत में ले जाकर बलतकार किया गया और उस पर अत्यचार किया गया है इतना ही नहीं इन चार अरोपियों ने उस लड़की की जीप काट कर गले और गर्दन पर गहरे जखम दिये और पीट की हड़ी तोड़ दी और उसके भाई को ये कहकर फरार हो गए तेरी बहन मर रही है उसकी लाश उठा कर लिया इस घटना को लेकर पुरे देश में आक्रोश जदाय जा रहा है पिलेता की वेद्दी के तपासनी में बलतकार सिद्ध हो चुका है जिसके बाद भी अभी तक चार अरोपी में से तीन अरोपी अटग किये हैं जबकि चौथा अभी भी फरार है इस निवेदन में मान्य परधान मंत्री नरेंद्र मोदी सहाब को सत्य शोदक सेवा समिती जिला अकोला महराश्टर की तरफ से नम्र निवेदन और विननती के साथ कहा गया है कि इस घटना के सभी अरोपी का फास्ट ट्रेक कोड में केस चलाया जाए और तीन महिने के अंदर फासी की सजा दी जाए जिसको देखकर बलतकार और अत्याचार ना कर सके ऐसा निवेदन में बताया गया है ये निवेदन बार्शी टागली तैसिलदार मारफत मान्य परधान मंत्री नरेंद्र मोदी सहाब को दिया गया है इस वक्त सत्य शोदक समीती के संस्तापक अद्देख अविनाश राठोड नितिन गवई जिलाद्देख सवर एखा रवेंद्र गेडाम जिलाद्देख सत्य शोदक समीती महिला अगाडी मोहन जादव, संजयवाट, गजनन, वागमारे, महराश्टु परधेशत्दिक, इरफान शेक, अजीस खान, बबन इंगले, मांगिलाल पवार, उपस्तित्थे आज आपने जो निवेदन दिये, वो किस विना पर दिये बताए आज बार्चे टाकली यहाँ पर सत्य शोदक सेवा समीती और महराश्ट राज्जा ग्रामिन पत्रकार संग, उन सहिंखती युद्यमान से मानिय तशिल्दार साहिब गजानन हमत साब के माध्यम से हमने मानिय पंतपरदान नरेनरजी मोधी इनको एक निवेदन दिया है उत्तर प्रदेश में 14 सप्टेमबर 2020 को 19 साल की युथी जिसका नाम मनिश्या है यह गलित समाथ से पिछले समाथ से आती है इस युद्य के उपर जो खुद को उच्च जाती के समझते है ऐसे चार युगों ने उसके उपर खेत में ले जाके जो बलतकार किया यह अत्तिशय निंदनिय बाब है और इस भारत देश की गठना को कालिमा फासने वाली बात है इसके विरोध में हमने मानिय नरेंदर जी मोधी साब से तशिल्दार साब के मात्यम से हमने निवेदन दिया है कि वो जो चार आरोपी है वो चार आरोपी में से तीन आरोपी को अटक किया गया है और उसमें का एक आरोपी आज भी भरार है उस आरोपी को पकड़के इन चा सब्सक्राइब करने का काम कुछ ऐसे जो जिसकी मनोउर्ति की जो लोग है जिनकी मनिशा इस देश में एक साथ रहने वाले लोगों को तोड़ने की है ऐसे लोगों को सबक मिले और दुबारा ऐसे कोई यूर्ति के साथ में ऐसी दूर घटना कभी ना घटे इसके लिए हमने माननी और नरहेंद्रव मोदी साथ से हमने आज निवेधन के माध्यम से हमने डिमांड रखी है अखुला 24 नीज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूले ताकि आपको मिले हर वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले